Hello guys, welcome back to our channel Simplified Study Official. तो गाइस आज की वीडियो में हम पढ़ने वाले हैं Indian Economy की बुक से chapter number two nature of Indian economy. तो आज की वीडियो में इस चैप्टर को हम कंप्लीट करेंगे और साथ ही साथ गाइस Indian Economy की फुल प्लेलिस्ट का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, जिसमें आपको सारे चैप्टर्स एंड टॉपिक्स मिल जाएंगे। So without wasting our time let's start the video. तो गाइस इस चैप्टर में हम किसका नेचर पढ़ने वाले हैं? Indian Economy का नेचर पढ़ने वाले हैं, ठीक है। सबसे पहले Indian Economy क्या है? Indian Economy दो वर्ड से बनी है। वन is Indian, Indian का मतलब इंडिया से रिलेटेड कोई चीज़ पढ़ेंगे, एंड दूसरा होता है इकोनॉमी। अब इकोनॉमी का क्या मतलब होता है? तो गाइस इकोनॉमी का मतलब होता है वो सारी एक्टिविटीज़ या वो सारे अरेंजमेंट्स जिस, जिससे एक सिटीजन या फिर एक पर्सन अपनी जो वांट्स है, जैसे कि फूड होगी, क्लोथिंग होगी, शेल्टर होगी, इसे क्या करता है, फुलफिल करता है, ठीक है। इस सारी चीज़ों को हम क्या कहते हैं, ये सारी अरेंजमेंट्स होगी, एक्टिविटीज़ होगी, इन्हें हम क्या कहते हैं, इकोनॉमी कहते हैं, ठीक है। नेक्स्ट हम देखेंगे गाइस क्या इंपॉर्टेंट जो है फीचर्स हैं और एस्पेक्ट्स हैं Indian Economy के। नंबर वन है Indian Economy is an under developed economy. मतलब कि जो Indian Economy है वो अंडर डेवलप्ड इकोनॉमी है। एक होती है डेवलप्ड इकोनॉमीज, एक होती है डेवलपिंग इकोनॉमीज और एक होती है अंडर डेवलप्ड इकोनॉमीज। मतलब ये डेवलप नहीं हो रही है, धीरे धीरे एज पर the time जो इंडिया है वो डेवलप कर रहा है, ठीक है। नेक्स्ट है Indian Economy is a mixed economy. अब जो Indian Economy है ये क्या है, एक मिक्स्ड इकोनॉमी है, ठीक है। थर्ड है Indian Economy is a plan developing economy. अब यहाँ पे जो इंडिया में आप देखोगे इंफ्रास्ट्रक्चर में भी धीरे धीरे नई नई रोड्स बन रही हैं, ग्राउंड्स बन रहे हैं, नई नई बिल्डिंग, बिल्डिंग्स बन रही हैं, एजुकेशनल सेक्टर में भी डेवलपमेंट हो रही है। मतलब धीरे धीरे प्लानिंग करके जो क्या है डेवलपमेंट हो रही है हमारी इकोनॉमी का। नेक्स्ट है dualistic nature of Indian economy. Next है sectoral distribution of Indian economy. ये जो सारे हमने फीचर्स पढ़े इनको हम डेप्थ में पढ़ने वाले हैं आगे, तो वीडियो को एकदम स्किप मत करना, देखते रहिए। नेक्स्ट है Indian Economy is an under developed economy. अब Indian Economy under developed economy क्यों है, क्या इसके कारण है, वो देखते हैं। अब जो गाइस पर कैपिटा इनकम होती है, जैसे कि आप बड़ी बड़ी कंट्रीज़ की लगा लो, अमेरिका हो गई, इंग्लैंड हो गई, जापान हो गई, इनकी बहुत ज़्यादा होती है एज़ कंपेयर टू हमारी जो इंडिया है या फिर पाकिस्तान है, श्रीलंका है, बांग्लादेश है। मतलब पर कैपिटा इनकम किसकी ज़्यादा होती है, यूएसए की हो गई, आपकी इंग्लैंड की हो गई, जापान की हो गई, ये बड़ी बड़ी कंट्रीज़ आपने देखी होंगी, वो डेवलप्ड इकॉनमी होती है क्योंकि उनकी जो पर कैपिटा इनकम होती है वो क्या होती है, ज़्यादा होती है। और जो हमारी हमारी कंट्रीज़ होगी जैसे कि इंडिया होगी, पाकिस्तान, श्रीलंका, बांग्लादेश, इनकी पर कैपिटा इनकम जो ये अमेरिका है, जापान है, उनसे कम है, ठीक है। वो डेवलप्ड इकॉनमीज़ हैं, हम हैं अंडर डेवलप्ड इकॉनमी, क्योंकि हमारी जो पर कैपिटा इनकम है वो क्या है, कम है इन कंट्रीज से।
और इसी कारण से गाइस हमारी जो कंट्री है, जैसे इंडिया, पाकिस्तान हो गई, श्रीलंका होगी, बांग्लादेश होगी, इनको क्या कहा जाता है, अंडर डेवलप्ड इकॉनमी कहा जाता है। अभी तक ये पूरी तरीके से डेवलप नहीं हुई है। एजुकेशनल सेक्टर देख लो, हेल्थ सेक्टर देख लो, अभी भी अच्छी तरीके से डेवलपमेंट नहीं हो रही है। हमारी इंफ्रास्ट्रक्चर देख लो, अच्छी तरीके से डेवलपमेंट नहीं हो, कहीं पे आपको डेवलपमेंट मिल जाएगी और कहीं पे नहीं मिलेगी, ठीक है। तो ये हमारी Indian economy per capita income कम होने के कारण क्या है, अंडर डेवलप्ड है। नेक्स्ट है थ्योरीज ऑफ अंडर डेवलपमेंट। अब गाइस अंडर डेवलपमेंट हमने देख ली क्यों होती है, पर कैपिटा इनकम कम होने के कारण होती है। अब हमारी इसके अंदर थ्योरीज आ जाती हैं। तो गाइस पहले आपकी थ्योरी है theory of vicious circle of poverty, और दूसरी गाइस जो आपकी थ्योरी है वो है theory of low income level equilibrium. तो जो गाइस हमारी फर्स्ट थ्योरी है theory of vicious circle of poverty के अंदर क्या है, इस थ्योरी में हमें ये बताया हुआ कि मेन जो कारण है, मेन जो रीज़न है अंडर डेवलप्ड इकॉनमीज़ का वो क्या है। यहाँ पे जो अंडर डेवलप्ड इकॉनमीज़ जैसे इंडिया, श्रीलंका, बांग्लादेश या पाकिस्तान, इनकी एक तो लो इनकम होती है, जहाँ पे वो पर्सनस होते हैं उनकी लो इनकम होती है, लो सेविंग होती है और लो कैपिटल होती है, और साथ ही साथ क्या होती है, लो प्रोडक्टिविटी होती है, जिसके कारण जो ये इकॉनमीज़ है वो अच्छी तरीके से क्या नहीं कर पाती, डेवलपमेंट नहीं हो पाती इन कंट्रीज़ में, क्योंकि यहाँ पे सेविंग्स भी लो है, इनकम भी लो है, कैपिटल भी लो है, और उसके साथ प्रोडक्टिविटी जो है वो भी कम होती है। तो गाइस इस थ्योरी में हमें ये भी बताया गया कि अगर अंडर डेवलप्ड इकॉनमीज़ हैं वो डेवलप्ड होना चाहती हैं तो उन्हें अपनी जो सेविंग्स है उसे इंक्रीज़ करना पड़ेगा, कैपिटल फॉर्मेशन करनी पड़ेगी, ठीक है, इनकम को इंक्रीज़ करने के तरीके बढ़ाने पड़ेंगे, ठीक है। ये थी आपकी फर्स्ट थ्योरी। नेक्स्ट है आपकी theory of low income level equilibrium. Theory of low income level equilibrium में क्या है कि इसमें अपने कौन सा पर्सन है, प्रोफेसर हार्वे ने ये आपको ये थ्योरी दी थी कि जो अंडर डेवलप्ड इकॉनमीज़ हैं उनका अंडर डेवलप होने का बेसिकली तीन कारण है। पहला है जो गाइस इक्विलिब्रियम है अंडर डेवलप इकॉनमी जैसे इंडिया, श्रीलंका, बांग्लादेश एंड पाकिस्तान की, वो क्या है, अनस्टेबल है, एकदम स्टेबल इक्विलिब्रियम इनका नहीं है, अनस्टेबल है। दूसरा कारण है गाइस जो इन कंट्रीज़ की जो आपका पर कैपिटा इनकम है वो कम है, मतलब पहला इसका कारण क्या है, जो इक्विलिब्रियम है वो अनस्टेबल है। दूसरा कारण ये है कि जो पर इनकम पर कैपिटा इनकम है वो आपकी बहुत ज़्यादा कम है। और तीसरा और लास्ट कारण है इस थ्योरी के अंदर कि जो अंडर डेवलप इकॉनमी में जो इनकम है वो बहुत ज़्यादा क्या है, कम है। पहला क्या है, इक्विलिब्रियम अनस्टेबल है, दूसरा पर कैपिटा इनकम बहुत ज़्यादा कम है और इनकम भी कम है, ठीक है। तो ये थी आपकी दो थ्योरीज थी आपकी अंडर डेवलपमेंट की। तो गाइस इस थ्योरी के, इन दोनों थ्योरीज के अकॉर्डिंग जो हमारी इंडिपेंडेंस से पहले जो इंडिया इकॉन जो Indian Economy की ग्रोथ थी वो कह सकते हो एकदम ज़ीरो के बराबर थी। और जहाँ पे यहाँ पे कैपिटल इन्वेस्टमेंट भी बहुत ज़्यादा कम थी, रोड्स नहीं थे, रेलवेज इतने नहीं थे, ठीक है ना, इतनी फैक्ट्रीज थी, इन्वेस्टमेंट हम राइज नहीं कर पा रहे थे, नेशनल इनकम थी वो भी हमारी क्या हो रही थी, और नीचे गिर रही थी। मतलब कह सकते हो कि जो डेवलपमेंट थी इंडिया की इंडिपेंडेंस से पहले वो बहुत ज़्यादा कम थी, ऑलमोस्ट ज़ीरो के बराबर थी। नेक्स्ट गाइस हम करेंगे टॉपिक जो है हमारा features of Indian economy as an under developed economy. तो फीचर्स पढ़ेंगे Indian Economy में, इकोनॉमी के जो फीचर्स हैं वो देखते हैं। नंबर वन है स्टेगनेंट पर कैपिटा इनकम। तो सबसे पहले गाइस हमें ये पता होना चाहिए कि स्टेगनेंट पर कैपिटा इनकम क्या होता है। Guys stagnant per capita income का मतलब होता है कि किसी भी कंट्री की, ठीक है, जो पर कैपिटा इनकम है वो हार्डली इंक्रीज हो, कभी कभी इंक्रीज हो, यानी कि मतलब लो ही रहती हो, उसे हम कहते हैं स्टेगनेंट पर कैपिटा इनकम। तो हम अगर इंडिया की बात करें, इंडिपेंडेंस से पहले 1947 से पहले जो ग्रोथ थी हमारी पर कैपिटा इनकम की वो एनुअली एक परसेंट से भी कम थी। बट जब हमें, अ, इंडिया को इंडिपेंडेंस मिली 1947 में, अ, हमने प्लानिंग की, काफ़ी सारे, अ, Indian Economy जो थी एकदम हमने प्लानिंग करके सारी चीज़ें की, बट फिर भी जो हमारा, अ, पर कैपिटा इनकम था वो इंक्रीज़ नहीं हो रहा था, ठीक है। तो मतलब जब हमारा थर्ड प्लान आया उसके अंडर हमारी जो, अ, पर कैपिटा इनकम थी पहले वन परसेंट से कम थी, वन परसेंट थी, उससे कम होके ज़ीरो पॉइंट टू परसेंट होगी, मतलब और गिर गई। उसके बाद फिर 1950 टू 1951 से लेके 2018-19 तक हमारी जो पर कैपिटा इनकम थी एनुअली वो थ्री परसेंट होगी, मतलब उसके बाद बढ़ी, पहले वन परसेंट थी, उसके बाद कम हो गई ये ज़ीरो पॉइंट टू परसेंट हुई, फिर 2018-19 में ये थ्री परसेंट हो गई। नेक्स्ट फीचर है आपका low level of per capita income. Low level of per capita income, जब मैंने चैप्टर आपको पढ़ाया था, स्टार्ट किया था, तब मैंने आपको यही बताया था कि पर कैपिटा इनकम जो है हमारी इंडिया की, पाकिस्तान की, बांग्लादेश की, श्रीलंका की किससे कम है, अमेरिका, जापान जैसी बड़ी बड़ी जो कंट्रीज़ हैं, डेवलप्ड कंट्रीज़ हैं, उनसे कम है, इसलिए हमारी क्या है, अंडर डेवलप्ड कंट्री है, ठीक है। जैसे कि अभी यूएसए की अगर हम देखें अकॉर्डिंग टू 2017 के ईयर के हिसाब से यूएसए की पर कैपिटा इनकम थी for fifty nine thousand one hundred and sixty and हमारी इंडिया की थी सिर्फ एक, अ, सत्रह सौ नब्बे थी, ठीक है, सिर्फ हमारी, और पाकिस्तान की पंद्रह सौ अस्सी, ठीक है। नेक्स्ट आपका लो स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग। अब लो पर कैपिटा इनकम होने के साथ साथ इंडिया की अगर हम बात करें लो स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग भी था, ठीक है। अगर हम 1999 की बात करें, एवरेज इंटेक था जो एक इंडिविजुअल का वो था two hun-, two thousand four hundred and ninety six calorie per day था, और डेवलप्ड कंट्रीज़ में यही जो, अ, कैलोरीज इंटेक थी वो चौंतीस सौ थी, थर्टी फोर हंड्रेड थी, ठीक है। डेवलप्ड इकॉनमीज़ में ये कैलोरी इंटेक जितना आप फूड लेते हो, खाना खाते हो, कैलोरीज होती हैं, तो थर्टी फोर हंड्रेड थी डेवलप्ड कंट्रीज़ में, और इंडिया में 1999 में ये थी सिर्फ two hundred, two thousand four hundred and ninety six calorie per day की थी, ठीक है। मतलब इसका मतलब ये है कि इंडिया में ज़्यादातर लोगों को अपनी एक बैलेंस्ड डाइट नहीं मिल पा रही थी, अच्छी तरीके से उन्हें फूड नहीं मिल पा रहा था, मतलब कह सकते हो उतने पोषण वाला फूड नहीं मिल पा रहा था as compare to developed countries. Next है unequal distribution of income and wealth.
तो गाइस एक तो इंडिया की जो पर कैपिटा इनकम थी वो बहुत ज़्यादा लो थी और दूसरी तरफ एक और प्रॉब्लम थी जो थी यहाँ पे लार्ज इनइक्वालिटी थी किसकी, distribution of wealth and income की। अगर हम बात करें इंडिया में जो पुअरेस्ट पर्सन थे 10% पॉपुलेशन सिर्फ 3.6% नेशनल इनकम का दे पा रही थी, बट अगर हम रिच पर्सन की बात, बात करें वो 10% पॉपुलेशन कितना एंजॉय कर रही थी, 29.8%। इसका, इसका क्या मतलब है कि यहाँ पे अनईक्वल डिस्ट्रीब्यूशन था इनकम एंड वेल्थ का। अगर हम गाइस डिफरेंट डिफरेंट कंट्रीज़ की बात करें, Japan, America, England, due to inequalities of income and wealth के कारण जो रिच पर्सन थे वो ज़्यादा पार्ट अपनी इनकम का सेव कर रहे थे एंड उसी इनकम को वो क्या कर रहे थे, आगे इन्वेस्ट कर रहे थे, जिससे कैपिटल फॉर्मेशन क्या हो रहा था, इंक्रीज हो रहा था। बट इंडिया में ऐसा हो ही नहीं रहा था, सेविंग भी कम हो रही थी। अगर सेविंग कम होगी तो आगे इन्वेस्ट कम करेंगे, इन्वेस्ट कम करेंगे तो क्या होगा, कैपिटल फॉर्मेशन भी कम होगा। नेक्स्ट है गाइस आपका feature excessive dependence of on agriculture. अगर हम इंडिया की बात करें, N S S O survey report के अकॉर्डिंग अबाउट 46.2% जो पॉपुलेशन थी वो एग्रीकल्चर पे डिपेंड थी, जो तो 2018 एंड 19 में एग्रीकल्चर कंट्रीब्यूशन 60% कर रहा था नेशनल इनकम का। इसका मतलब है कि 46.2% जो पॉपुलेशन थी वो सिर्फ और सिर्फ किस पे डिपेंड थी, एग्रीकल्चर पे डिपेंड थी। देखो 46.2% पॉपुलेशन एग्रीकल्चर पे डिपेंड थी, बट वो सिर्फ 16% ही जनरेट कर पा रही थी किसका, नेशनल इनकम का, ठीक है। और बाकी जो हमारी पॉपुलेशन बची 53.8% पॉपुलेशन वो नॉन एग्रीकल्चर एक्टिविटीज़ में थी, जो 84% जो थी नेशनल इनकम का प्रोड्यूस कर रहे थे। इसका मतलब गाइस जो एग्रीकल्चर लेबरर था उसकी जो प्रोडक्टिविटी थी बहुत ज़्यादा कम आ रही थी as compare to non agriculture labours की, ठीक है। अब यहाँ पे टू मच डिपेंडेंस हमारी हो गई थी एग्रीकल्चर पे, ठीक है। नेक्स्ट है आपका लैक ऑफ प्रॉपर इंडस्ट्रियलाइजेशन। जो रेट था इंडस्ट्रियल डेवलपमेंट का वो भी काफ़ी ज़्यादा स्लो हो गया था और कह सकते हो बहुत ज़्यादा कम हो गया था इंडिया में। इंडिया में मोस्ट इंपॉर्टेंट जो इंडस्ट्रीज़ थी वो पिछड़ी हुई थी और कह सकते हो एकदम लैक कर रही थी। एंड जो पोस्ट हमारा इंडिपेंडेंस एरा था उसमें कंज्यूमर गुड्स जैसे कि टेक्सटाइल, शुगर, फार्मेटिकल्स एक्सेट्रा ये डेवलप्ड हो रहे थे सफिशेंटली, ठीक है। एंड ये हम अच्छे प्रोड्यूसर थे इन चीज़ों के, जैसे कि मशीन्स, मशीन टूल्स हो गए, इंडस्ट्री होगी, केमिकल इंडस्ट्री होगी, फर्टिलाइजर इंडस्ट्री होगी, इन चीज़ों में हम इतने डेवलप्ड नहीं थे। मतलब हम टेक्सटाइल, शुगर, फार्मेटिकल्स में अच्छी तरीके से हमारी जो इंडस्ट्री थी वो डेवलप हो चुकी थी, बट अगर हम मशीन्स, टूल्स इंडस्ट्री की बात करें, केमिकल इंडस्ट्री, फर्टिलाइजर इंडस्ट्री, इसमें हम अच्छी तरीके से डेवलप नहीं हो पा रहे थे। इसका मतलब क्या है, हम लार्ज स्केल प्रोडक्शन अच्छी तरीके से नहीं कर पा रहे थे, ठीक है। नेक्स्ट है आपका point lack of proper banking facility. Guys banking facility मतलब हम अंडर डेवलप्ड इकॉनमीज है। अगर हम आज की भी प्रेजेंट एरिया ईयर की भी, अ, मतलब प्रेजेंट डेट की भी हम बात करें तो आप देखोगे अर्बन एरिया में आपको बैंकिंग फैसिलिटीज़, क्रेडिट फैसिलिटीज़ बहुत सारी मिलेंगी, बट वही अगर आप रूरल एरिया में जाओगे आपको बड़ी मुश्किल से एक या दो बैंक देखने को मिलेंगे और कई जगह पे आपको वो भी नहीं देखने को मिलेंगे। मतलब यहाँ पे कह सकते हो अच्छी तरीके से बैंकिंग, प्रॉपर बैंकिंग फैसिलिटीज़ है वो प्रोवाइड नहीं कर पा रही, ठीक है। अब जो स्मॉल फार्मर्स हो गए या पुअर फार्मर्स हो गए या स्मॉल एंटरप्रेनर्स हो गए जिसके पास अच्छा आइडिया है, जो आगे कुछ प्रोड्यूस करना चाहते हैं, उनके पास सफिशिएंट मनी नहीं है, तो उनको बैंकिंग फैसिलिटीज़ चाहिए, क्रेडिट फैसिलिटीज़ चाहिए, बट अच्छी तरीके से उनको बैंकिंग फैसिलिटी नहीं मिल पा रही थी और नहीं मिल पा रही है, जिसके कारण हमारा जो इंडिया है वो अंडर डेवलप्ड जा रहा है। नेक्स्ट है less development of means of transport. India की अगर हम बात करें मीन्स ऑफ ट्रांसपोर्ट जैसे railways, road, air and waterways इतने अच्छे तरीके से कह सकते हो एडिक्वेटली जोग्राफिकल एरिया में ऐसे फैले नहीं हुए हैं, जिससे गाइस एडवर्स इफेक्ट पड़ रहा है हमारे मोबिलिटी ऑफ गुड्स हो गए, लेबर्स हो रहे, और ये हमारे लिए काफ़ी ज़्यादा डिफ़िकल्ट हो रहा था एंड एक्सपेंसिव हो रहा था पुअर फार्मर्स के लिए, ताकि वो अपने फार्म तक जो अपना जो उन्होंने प्रोडक्ट बनाया है, यहाँ पे कह सकते हो फार्मर्स ने कोई भी क्रॉप उगाई है, ठीक है, और उसे मंडी तक लेने, मंडी तक लेके जाना है, उसमें भी ट्रांसपोर्टेशन का खर्चा बहुत आएगा, ठीक है, क्योंकि हमारी क्या थी डेवलपमेंट थी मीन ऑफ ट्रांसपोर्ट में वो बहुत ज़्यादा कम थी। अगर गाइस हम इंडिया की बात करें, यहाँ पे 5.2 किलोमीटर था रेलवे लाइंस पर 1 लाख पॉपुलेशन के लिए, ठीक है, और अगर हम कनाडा की बात करें 169 किलोमीटर रेलवे लाइन है पर लाख पॉपुलेशन के लिए। और गाइस जो इंडिया की रोड क्वालिटीज़ हैं वो भी इतनी अच्छी नहीं थी और अभी भी इतनी अच्छी नहीं है। नेक्स्ट है प्रेशर ऑफ पॉपुलेशन। अब गाइस टोटल वर्ल्ड की अगर हम पॉपुलेशन की बात करें ना, एटीन परसेंट, अट्ठारह परसेंट जो पर्सनस हैं वो इंडिया में लिव करते हैं, ठीक है। और यहाँ पे टू, क्योंकि स-, अ, मतलब अगर हम पूरे वर्ल्ड के एरिया की बात करें, सिर्फ 2.4% एरिया ही हमारा है, बट हमारी पॉपुलेशन 18% जितने भी दुनिया के लोग रहते हैं वो इंडिया में रहते हैं, ठीक है। तो पॉपुलेशन बहुत ज़्यादा कारण बन रही है हमारे, ताकि हमारा जो हम, अ, कंट्री है वो डेवलप नहीं हो पा रही है, क्योंकि अगर पॉपुलेशन बढ़ेगी फूड ग्रेन्स की डिमांड भी बहुत ज़्यादा बढ़ेगी, ठीक है, तो प्रोडक्शन इतनी होएगी नहीं, तो सारी चीज़ें कह सकते हो प्राइजेज अप जाएंगे, डिमांड कम, डिमांड बढ़ेगी, सप्लाई कम हो जाएगी, तो मतलब एकदम स्टेबिलिटी सी आ जाएगी। नेक्स्ट है unemployment and under employment. India में लार्ज स्केल ऑफ अनएम्प्लॉयमेंट, यहाँ पे बहुत ज़्यादा अनएम्प्लॉयमेंट है। अगर आप कह सकते हो आज की डेट में अगर हम बात करें, कई स्टूडेंट्स के पास मास्टर डिग्री होने के बावजूद भी वो क्या है, अनएम्प्लॉयड है, क्योंकि यहाँ पे इतनी एम्प्लॉयमेंट फैसिलिटीज़ नहीं है। अगर हम दिसंबर 2015 की बात करें, जो नंबर ऑफ एम्प्लॉयड पर्सन थे वो 969, अ, एम्प्लॉयमेंट एक्सचेंज में वो कितने थे, 4.35 करोड़, मतलब 4.35 करोड़ लोग क्या थे, अनएम्प्लॉयड थे। तो इतने लोग अगर अनएम्प्लॉयड रहेंगे तो कोई भी कंट्री डेवलप नहीं हो सकती। नेक्स्ट है लैक ऑफ कैपिटल। तो गाइस कैपिटल फॉर्मेशन काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है किसी भी इकॉनमी को डेवलप करने के लिए या फिर किसी भी इकॉनमी को, किसी भी कंट्री को डेवलप बनाने के लिए। इस तरीके से अगर अब हमारा जो लो रेट है कैपिटल फॉर्मेशन का रहेगा, जिससे हमारी क्या होगी, लो ग्रोथ होगी किसी भी नेशन की या किसी भी कंट्री की। 1950 टू 1951 में अबाउट जो 9% ग्रोस नेशनल इनकम थी वो हमारी, अ, सेव्ड हुई थी। लेवल ऑफ इन्वेस्टमेंट भी हमारी सेम था। 2016-17 में जो हमारी ग्रोस डोमेस्टिक सेविंग थी वो 30% हुई। उसके बाद काफ़ी सारे कारणों से हमारी जो लो सेविंग हो रही थी, अगर हमारी लो सेविंग होगी आगे हम इन्वेस्ट भी नहीं कर पाएंगे, ठीक है। क्योंकि गाइस अगर हम इंडिया में बात करें, जो रिच पर्सन है वो ज़्यादातर लग्जरी गुड्स में अपना पैसा ख़त्म कर रहे हैं। जो भी उनके पास सेविंग बचती है वो महंगी महंगी कारें ले रहे हैं, महंगे महंगे गुड्स ले रहे हैं, ठीक है, जिससे कारण वो आगे इन्वेस्ट तो करते नहीं है। बट अगर हम यूएसए जैसी कंपनी, इंग्लैंड, यूएसए जैसी कंट्रीज़, इंग्लैंड जैसी कंट्रीज़ की अगर हम बात करें तो वहाँ पे जो रिच पर्सन होते हैं उनके पास बहुत सारा पैसा बच जाता है और या सेव हो जाता है, वो क्या करते हैं आगे इन्वेस्ट कर देते हैं, जिससे कैपिटल फॉर्मेशन बढ़ती है। बट इंडिया में ऐसा नहीं होता। ल-, अगर आपके पास पैसा आता है, आप लग्जरी गुड्स पे पैसा को ख़त्म कर रहे हो, सेविंग को अपना यूज़ कर रहे हो, उससे क्या हो रहा है कि कैपिटल फॉर्मेशन क्या हो रहा है, कम हो रहा है। नेक्स्ट है गाइस अंडर डेवलप्ड नेचुरल रिसोर्सेज। तो गाइस अगर हम इंडिया की बात करें, इंडिया काफ़ी ज़्यादा रिच है नेचुरल रिसोर्सेज में, जैसे कि water, mineral, forest etcetera, but हमें इसे अच्छे तरीके से यूटिलाइज़ नहीं कर पा रहे हैं। इंडिया इतनी इसे अच्छे तरीके से यूटिलाइज़ नहीं कर पा रहा है। सिर्फ 1/5 जितने भी हमारी कंट्री के वाटर रिसोर्सेज हैं उसे हम क्या है यूटिलाइज़ कर पाते हैं, सिर्फ 1/5, मतलब हम उसे अच्छे तरीके से यूटिलाइज़ नहीं कर पा रहे। हमारे इत-, हमारे पास इतने नेचुरल रिसोर्सेज अगर हैं, हम अगर उसे अच्छे तरीके से यूटिलाइज़ करेंगे तभी हम डेवलप्ड होंगे। अच्छे तरीके से किस चीज़ को यूटिलाइज़ करना, रिसोर्सेज को यूटिलाइज़ करना, तभी हमारी इकॉनमी क्या करेगी, ग्रो करेगी। बट हम अगर इंडिया की बात करें, यहाँ पे नेचुरल रिसोर्सेज हैं वो क्या हो रहे हैं, इतने अच्छे तरीके से यूटिलाइज नहीं हो रहे हैं। नेक्स्ट है shortage of able and efficient entrepreneurs. तो गाइज इंडिया में ग्रेटर बहुत ज़्यादा शॉर्टेज है, अ, एंटरप्रेनर्स की, जो काफ़ी ज़्यादा, मतलब अगर हम आज की गाइज बात करें, अगर कोई भी एंटरप्रेनर बनता है उसका मेन एम यही होता है कि मैं मैक्सिमम से मैक्सिमम प्रॉफिट करूं, ठीक है। उसका ये एम नहीं होता कि मैं अच्छे गुड्स प्रोवाइड करूं, अच्छी सर्विसेज प्रोवाइड करूं, जिससे मेरे नेशन की भी ग्रोथ हो, नेशनल इनकम भी बढ़े, थोड़ा कैपिटल फॉर्मेशन भी हो, ठीक है। ऐसा कोई नहीं सोचता। आज की डेट में सब जल्दी जल्दी अमीर बनना चाहते हैं। तो ऐसे जो एंटरप्रेनर्स हैं उनकी बहुत ज़्यादा, कह सकते हो बहुत ज़्यादा कम है जो एकदम इफेक्टिव हो एंड एबल एंटरप्रेनर्स हो। नेक्स्ट है आउटडेटेड सोशल इंस्टीट्यूट। अगर हम इंस्टीट्यूट अगर हम बात करें, यहाँ पे इंडिया में कास्ट सिस्टम बहुत ज़्यादा है, joint family system, law of succession, custom, religion rights बहुत ज़्यादा हैं, जिससे हमारी इकोनॉमिक डेवलपमेंट में क्या आ रही है, हिंड्रेंस आ रही है, ठीक है गाइस। नेक्स्ट है आपका लो ग्रेड ह्यूमन कैपिटल।
अगर हम गाइस मॉडर्न इकोनॉमिक्स की माने तो जो हमारे लेबर्स हैं वो एक फॉर्म है हमारी कैपिटल की। अब हम उन्हें क्या कहते हैं? ह्यूमन कैपिटल अब हमारे यहाँ पे अगर इंडिया की बात करें लो ग्रेड ह्यूमन कैप कैपिटल है because यहाँ पे अंडर डेवलप इकोनॉमीज है इंडिया की और साथ ही साथ स्टैंडर्ड ऑफ़ लिविंग भी लेबर्स का कम है। लेबर्स बहुत ज़्यादा इलिटरेट है इतने इंडिया में, जो लेबर्स उनके पास स्किल नहीं है इलिटरेट है, इतने पढ़े लिखे नहीं है, जिसके कारण भी क्या हो रहा है low grade human capital India में है। नेक्स्ट है आपका पुअर टेक्नोलॉजी पुअर टेक्नोलॉजी का क्या मतलब? आज भी कई जगह पे बड़ी बड़ी इंडस्ट्रीज़ में या कई जगहों में पुरानी, जैसे जिस तरीके से हम पुरानी टेक्नोलॉजी का यूज़ किया जा रहा है, उससे क्या होता है प्रोडक्ट हमें महँगा पड़ता है, ठीक है? प्रोडक्ट की क्वालिटी अच्छी तरीके से नहीं आती है और अगर हमें प्रोडक्ट की कॉस्ट महँगी पड़ेगी, हम प्रोडक्ट को भी महँगा बेचेंगे, उससे क्या होगा, लोग ख़रीदेंगे नहीं, ठीक है? डिमांड कम हो जाएगी। अग, और अगर हम उस पुरानी टेक्नोलॉजी की जगह न्यू टेक्नोलॉजी का यूज़ करते हैं, एक तो प्रोडक्ट जल्दी अच्छी तरीके से बनेगा, क्वालिटी अच्छी रहेगी, सस्ता बनेगा सस्ता बनेगा तो हम सस्ता बेच पाएँगे और वो चीज़ अच्छी तरीके से बिकेगी भी। नेक्स्ट है गाइस ड्यूलास्टिक इकोनॉमिक स्ट्रक्चर। जब हमने चैप्टर शुरू किया था, मैंने आपको फीचर्स बताए थे तीन चार, जिसमें एक था लास्ट ड्यूलास्टिक इकोनॉमिक स्ट्रक्चर। मैंने आपको कहा था वीडियो में हम पढ़ेंगे, वही चीज़ देखते हैं। तो हमारी जो इंडिया की ड्यूलास्टिक इकोनॉमी का क्या मतलब है, हमारी इकोनॉमी टू पार्ट्स में डिवाइड है। नंबर वन है हाईली डेवलप्ड सेक्टर और दूसरा है subsistence sector. Highly developed sector कौन कौन से हैं? ये एक्सपोर्ट ओरिएंटेड हैं, जो जैसे कि मल्टीनेशनल कॉरपोरेशन हैं, वर्क कर रही हैं इंडिया में, बिग बिग इंडस्ट्रीज़ होगी, ठीक है, जिनकी जो हाई डेवलप्ड सेक्टर है, इनकी जो इनकम है वो काफ़ी ज़्यादा हाई है। नेक्स्ट है सबसिडेंस सेक्टर। सबसिडेंस सेक्टर वो सेक्टर है जिसमें एग्रीकल्चर आ जाता है आपका, स्मॉल बिजनेस यूनिट्स आ जाते हैं, विलेज इंडस्ट्रीज़ आ जाती हैं, ठीक है। अब जो ये वाला सेक्टर ये क्वाइट कह सकते हो अनडेवलप्ड है। नेक्स्ट है आपका guys features of Indian economy as mixed economy. अब हम अब अभी हमने किसके फीचर्स पढ़े? Features of under developed economy, ठीक है, इंडिया के पढ़े। अब हम पढ़ेंगे guys features of Indian economy as a mixed economy, ठीक है, मिक्स्ड इकोनॉमी। नंबर वन है पब्लिक सेक्टर। तो guys according to industrial policy 1991 number of industries हैं वो रिजर्व की गई थी पब्लिक सेक्टर के लिए, जो अब प्रेजेंट डे में, प्रेजेंट की अगर हम बात करें वो रिड्यूस हो चुकी हैं, टू हो चुकी है। सिर्फ हमारी जो atomic atomic energy and railways है यही सिर्फ पब्लिक में ओन्ड है, बाकी सारे जो हमारी इंडस्ट्रीज़ हैं वो सारे पब्लिक सेक्टर के लिए ओपन हुई हुई हैं। नेक्स्ट है guys feature licensed sector. Licence sector के अंदर जो हमारा इंडस्ट्रियल लाइसेंस लाइसेंसिंग प्रोविजन है वो हमने लिबरल कर दिया है। मतलब लिबरल का मतलब पहले आपको जब इंडस्ट्री सेटअप करनी पड़ती थी आपको गवर्नमेंट के लिए गवर्नमेंट गवर्नमेंट का अप्रूवल लेना पड़ता था, बट अब क्या हो गया, गवर्नमेंट ने ये चीज़ लिबरल कर दी है। सिर्फ पाँच अगर आप इंडस्ट्रीज़ जैसे कि अल्कोहलिक कोई प्रोडक्ट बना रहे हो, तंबाकू का प्रोडक्ट बना रहे हो, डिफेंस इक्विपमेंट, इंडस्ट्रियल एक्सप्लोजिव या हार या कोई केमिकल वगैरह बना रहे हो, तब आपको क्या है सिर्फ गवर्नमेंट की परमिशन वगैरह लेनी पड़ेगी। अगर उसके अलावा कोई भी इंडस्ट्री सेटअप करनी है तो आपको कोई गवर्नमेंट की परमिशन वगैरह लेनी नहीं पड़ेगी। आप सिंपल क्या कर सकते हो, इंडस्ट्री खोल सकते हो विदाउट एनी हेजिटेशन। नेक्स्ट है प्राइवेट सेक्टर। प्राइवेट सेक्टर जैसे मैंने आपको फर्स्ट पॉइंट जैसे ये सेम, अब सिर्फ दो ऐसी इंडस्ट्रीज़ हैं, पहली है एटॉमिक एनर्जी की इंडस्ट्री और दूसरा है आपका रेलवे। ये सिर्फ दो हैं जो पब्लिक सेक्टर के पास है, बाकी सारे किसके को लिबरल कर दिए, प्राइवेट सेक्टर को। नेक्स्ट है guys industries development and regulation act 1951। इस एक्ट के अंदर जो गवर्नमेंट ने कंट्रोल, गवर्नमेंट कंट्रोल करती है प्राइवेट सेक्टर को एंड प्राइवेट इंडस्ट्रीज़ को, ताकि वो uh, क्या कर सके, पीपल को या लेबर्स को एक्सप्लॉइट ना कर सके। नेक्स्ट है डेवलपमेंट ऑफ कोऑपरेटिव सेक्टर। अब गवर्नमेंट ने क्या किया ताकि इकोनॉमिक डेवलपमेंट ज़्यादा हो, ठीक है, economic development poor and middle class की हो, तो इसलिए कोऑपरेटिव सेक्टर है वो क्या कर दिया गया, सेटअप कर दिए। लास्ट इसका पॉइंट है production reserve for small scale industries. अब जैसे कि अनएम्प्लॉयमेंट को रिमूव करने के लिए गवर्नमेंट ने इनइक्वालिटी जो वेल्थ एंड इनकम में आ रही है उसे इन रिमूव करने के लिए स्मॉल स्केल इंडस्ट्रीज़ है उन्हें सेटअप किया गया मार्च 2014 में। प्रोडक्शन जो 20 आइटम की ऐसी की रिजर्व कर दी गई स्मॉल स्केल सेक्टर के लिए। एंड 2015-16 में जो ये आइटम्स थी ये रिजर्व की गई थी स्मॉल स्केल इंडस्ट्रीज़ के लिए। नेक्स्ट है गाइस, अब हमने किसके फीचर्स पढ़े, मिक्स्ड इकॉनमी के। अब मिक्स्ड इकॉनमी में हमने ये पढ़ा कि पब्लिक सेक्टर जो है वो काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट रोल प्ले करती है, जैसे कि काफ़ी सारी इंडस्ट्रीज़ को सेटअप करने के लिए, जैसे आयरन हो गया, स्टील हो गया, मशीन टूल्स, केमिकल्स हो गए, ताकि जो हमारी इकोनॉमिक डेवलपमेंट है वो क्या हो सके, प्रमोट हो सके। 1951 में जो हमारी कैपिटल थी 29 करोड़ की, वो हमने इन्वेस्ट की थी पब्लिक में, जो बढ़कर कितनी हो गई थी हमारी 22 lakh seventy three thousand nine hundred and sixty nine crore हो गई थी। नेक्स्ट है हमारे features, features of Indian economy as planned developing economy. जो गाइस हमने चैप्टर की शुरुआत में फीचर्स पढ़े थे ना, वो चार पांच यही सारे आगे टॉपिक्स बन रहे हैं आगे आगे, ठीक है। अभी तक हमने दो पढ़े हैं, ये हम किसके फीचर्स पढ़ेंगे, features of Indian economy as planned developing economy. First है गाइस आपका इकोनॉमिक डेवलपमेंट और इंक्रीज इन नेशनल इनकम। तो गाइस अगर आपकी नेशनल इनकम किसी भी कंट्री की इंक्रीज होती है, इसका मतलब आप ये समझो कि आपकी कंट्री की क्या हो रही है, इकोनॉमिक डेवलपमेंट हो रही है। अगर हम बात करें जो हमारी during the prior period to economic planning, जब हमने इंडियन इकोनॉमिक प्लानिंग करनी शुरू की थी उससे पहले का जो पीरियड था उस टाइम में जो हमारी नेशनल इनकम थी इंडिया की वो कितनी थी, 0.5% पर एनम। फिर इंडियन, फिर इंडियन इकॉनमी ने एक स्टैगनेंट इकॉनमी थी, जब हम, अभी हमने पढ़ा था शुरू में एक फीचर कि जो पर कैपिटा इनकम थी वो काफ़ी ज़्यादा लो रह रही थी। फिर 5 ईयर प्लान के बाद जो हमारी नेशनल इनकम थी वो इंक्रीज़ हुई 5.1% से। तो गाइस जो हमारी ग्रोथ थी नेशनल इनकम की फर्स्ट प्लान के अंदर हमारी 3.6% थी, सेकंड प्लान के अंदर 4.1% थी। ये आप सारे प्लान, प्लान्स के according first plan, second plan, third plan के अकॉर्डिंग आप सारे परसेंटेज याद कर लेना। नेक्स्ट है आपका increase in per capita income. तो अगर गाइस हम बिफोर इंडिपेंडेंस की बात करें, जो हमारी इंक्रीज पर कैपिटा इनकम थी वो कितनी, मतलब हमारी जो पर कैपिटा इनकम थी वो इंक्रीज नहीं होती थी, मतलब कम ही होती रहती थी, कभी बढ़ती नहीं थी। फिर उसके बाद जो हमारी हमने प्लानिंग स्टार्ट की उसके हमारे क्या होगा, 3% हो गई हमारी पर कैपिटा इनकम। उसके बाद जब इलेवेंथ प्लान आया, जो ग्रोथ रेट थी पर कैपिटा इनकम की वो क्या होगी, 6.5% पर एनम। फिर ट्वेल्थ प्लान में ये कितनी हो गई, 5.4%। एंड 2017-18 में ये 5.7% हो गई और 2018-19 में कितनी होगी, 5.6%। नेक्स्ट है increase in rate of capital formation. Capital formation मैंने आपको पहले भी बताया था, काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है किसी भी इकोनॉमी को डेवलप करने के लिए। तो during five, first five year plan जो रेट, रेट था कैपिटल फॉर्मेशन का वो इंक्रीज़ हुआ था। जो रेट था कैपिटल फॉर्मेशन का वो किस पे डिपेंड होता है, जो हमारी रेट ऑफ सेविंग होती है एंड इन्वेस्टमेंट पे डिपेंड होता है। अब जो 5 ईयर प्लान का जो पीरियड था, जो rate of saving and investment थी वो क्या हुई थी, इंक्रीज़ हुई थी। 1950 टू 1951 में जो रेट ऑफ कैपिटल फॉर्मेशन थी वो 8.7% थी जीडीपी के, और 2016-17 में ये इंक्रीज़ हो गए 30.6% हो गई थी। नेक्स्ट है institutional reforms in agriculture and green revolution. अब गाइस जब इंडिया ने प्लानिंग करनी स्टार्ट की, जो डेवलपमेंट थी एग्रीकल्चर में वो भी दो तरीके से हो रही थी, एक था लैंड रिफॉर्म और दूसरा था टेक्नोलॉजिकल डेवलपमेंट। अब जो लैंड रिफॉर्म था वो अच्छे तरीके से इम्प्लीमेंट नहीं हो रहा था। और गाइस 1966 में जो ग्रेट स्ट्रेस था वो हमारा टेक्निकल, टेक्नोलॉजिकल डेवलपमेंट पे था, क्योंकि अगर हम बात करें जब हम प्लानिंग कर रहे थे उस पीरियड में जो प्रोडक्शन थी फूड ग्रेन की वो काफ़ी ज़्यादा इंक्रीज़ हो गई थी। 1951 टू 1952 में जो प्रोडक्शन थी फूड ग्रेन की वो 5550 लाख टन्स थी, जो 2017-18 में इंक्रीज़ होके 2775 हो गई थी, और 2775 लाख टन्स हो गई थी। नेक्स्ट है गाइस आपका पॉइंट डेवलपमेंट ऑफ इंडस्ट्रीज़। अब प्लान्स जिस तरीके से सक्सेस हो रहे थे उससे क्या होगा, हमारे इंडस्ट्रियल सेक्टर्स की अगर हम बात करें वो भी जो बेसिक एंड हमारी कैपिटल गुड्स इंडस्ट्रीज थी लाइक आयरन थी, स्टील थी, मशीनरी थी, केमिकल फर्टिलाइज़र थे, ये भी क्या हो गई थी, डेवलप्ड हो रहे थे अच्छी तरीके से। जो पब्लिक सेक्टर था वो ज़्यादा एक्सपेंड कर रहा था, जो कंट्री थी वो क्या हो रही थी, सेल्फ सफिशेंट बन रही थी कंज्यूमर गुड्स के मामले में। नेक्स्ट है development of infrastructure. Economic infrastructure में हम क्या क्या चीज़ें इंक्लूड करते हैं? Transportation and communication, irrigation facility होगी, पावर जनरेशन कैपेसिटी होगी। जब हमने प्लानिंग पीरियड में इंफ्रास्ट्रक्चर हमारे डेवलप्ड हो रहा था, पावर जनरेशन कैपेसिटी थी वो भी क्या हो रही थी, इंक्रीज हो रही थी। Roads, railway, sea ports, airports, ports में air, airways, telecommunication, banking, insurance भी क्या अच्छे तरीके से ग्रो कर रहे थे। नेक्स्ट है सोशल सर्विसेज। अब जब हमारा जो पीरियड था प्लानिंग का, social services like education, health, family planning, medical sector, ये भी डेवलप्ड हो रहे थे। जो डेथ रेट था 2016 में वो 6.4 पर थाउजेंड हो गया था, जो 40.8% था 1951 में। एवरेज एक्सपेक्टेंसी जो लाइफ लाइफ की थी वो 69 ईयर हो गया था 2017 में, जो 33 ईयर्स थी 1951 में। मेनली जो डेंजरस डिजीजेस थे, पोलियो था, वो क्या हो गया था, कम हो गया था, ठीक है। जो रिसर्च रिसर्चेस थी हमारी वो भी ज़्यादा लेबोरेटरी थी वो वो भी क्या हो रही थी, इस्टेब्लिश हो रही थी। अब जो एजुकेशन की बात करें, नंबर ऑफ स्कूल गोइंग जो स्टूडेंट्स हैं वो इंक्रीज़ हो गए थे, number of colleges, universities, professional colleges ये इंक्रीज़ हो गए थे। नेक्स्ट इंक्रीज इन एम्प्लॉयमेंट। अब काफ़ी ज़्यादा मेजर्स टेकन, गवर्नमेंट ने काफ़ी ज़्यादा मेजर्स लिए, ठीक है, काफ़ी सारी चीज़ें उन्होंने की, काफ़ी सारी प्लानिंग की गवर्नमेंट ने ताकि वो क्या हो, एम्प्लॉयमेंट जनरेशन बढ़ सके। तो काफ़ी ज़्यादा स्कीम्स गवर्नमेंट ने लॉन्च की, इस्टेब्लिश की, जिससे अर्बन एंड रूरल एरिया में क्या हो सके, ज़्यादा से ज़्यादा एम्प्लॉयमेंट जनरेट हो सके। स्मॉल एंड कॉटेज इंडस्ट्रीज़ थी, लेबर इंटेंसिव इंडस्ट्रीज़ थी, इन्हें ज़्यादा प्रमोट किया गया। नेक्स्ट है मॉडर्नाइजेशन, टेक्नोलॉजी अपग्रेडेशन की गई, क्योंकि जैसे मैंने आपको कहा था टेक्नोलॉजी अगर आपकी पुरानी होगी, प्रोडक्ट भी उस तरीके से बनेगा, अच्छे तरीके से कह सकते हो प्रोडक्ट की क्वालिटी और उसकी कॉस्ट भी ज़्यादा रहेगी, ठीक है। नेक्स्ट है export promotion, diversification and import substitution. Export को प्रमोट किया गया कि ज़्यादा से ज़्यादा प्रोडक्ट बनाओ और बाहर एक्सपोर्ट करो, जिससे फॉरेन इन्वेस्टमेंट भी आपकी बढ़ेगी, आपकी जो कंट्री है वो डेवलप्ड होगी। उसके बाद है इम्पोर्ट सब्सटीट्यूशन। इम्पोर्ट सब्सटीट्यूशन मतलब जो चीज़ें आप बाहर से मंगवा रहे हो, जो चीज़ें आप बाहर की कंट्री से मंगवा रहे हो, उस जैसी चीज़ें वो आप अपने घर में यानी कि अपनी कंट्री में ही बनवाओ, ठीक है। नेक्स्ट है development of scientist science and technology. During अगर प्लानिंग पीरियड की बात करें, सिग्निफिकेंट ग्रोथ थी साइंस एंड टेक्नोलॉजी का, वो अचीव की गई। टेक्नोलॉजी थी, इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी थी, साइंस थी, वो काफ़ी ज़्यादा तरक्की कर रही थी। नेक्स्ट है स्ट्रक्चरल एंड इंडस्ट्रियल चेंजेस। काफ़ी ज़्यादा positive structural and institutional changes आए थे प्लानिंग पीरियड में, जिससे हमारा पब्लिक सेक्टर एक्सपेंड हुआ था, ठीक है। प्राइस सपोर्ट सिस्टम अच्छा हुआ, public distribution system, development of financial institution अच्छा हुआ। नेक्स्ट है लेस साइक्लिक फ्लक्चुएशन। जो हमारी प्लानिंग के कारण जो इकोनॉमिक फ्लक्चुएशन थी वो बहुत ज़्यादा कम हो गई थी, ठीक है। नेक्स्ट है प्रोडक्शन अकॉर्डिंग टू नीड्स।
इकोनॉमिक प्लानिंग के कारण नीड ओरिएंटेड प्रोडक्शन होने लगी गुड्स एंड सर्विसेज की। इकोनॉमिक प्लानिंग के कारण जो हमारा प्लान था natural human and physical resources अच्छी तरीके से हम यूज़ कर रहे थे। उसके बाद है बैलेंस्ड इकोनॉमिक ग्रोथ। हमारी जो ग्रोथ है इकोनॉमी को वो एकदम बैलेंस्ड हो रही थी, ये नहीं है कि बढ़ रही थी एकदम कम हो रही थी, मतलब एकदम स्टेबल थी। नेक्स्ट है guys right use and conservation of natural resources. Government ने ये इंश्योर किया था कि proper use and conservate conservation हो सके नेचुरल रिसोर्सेज का, ठीक है, इकोनॉमिक प्लानिंग के अंदर। नेक्स्ट आपका dualistic nature of Indian economy. Dualistic nature में पहला आपका आता है इकोनॉमिक ड्यूलिज्म। इस मतलब इसमें ये क्या है कि जो Indian Economy है वो टू पार्ट्स में, टू सेक्टर्स में डिवाइडेड है। एक है आपका सब्सिडेंट सेक्टर और दूसरा है highly developed sector. Highly developed sectors में आपकी बड़ी बड़ी इंडस्ट्रीज आ जाती हैं, मल्टीनेशनल कॉरपोरेशन आ जाती हैं जिनकी इनकम हाई होती है। और सेक्टर सब्सिडेंट सेक्टर में वो आती हैं जिन जो इतनी विलेज इंडस्ट्रीज़ हो गई, ठीक है, विलेज सेक्टर की इंडस्ट्रीज़ होगी जो अच्छे तरीके से इतने ग्रोथ में नहीं है। नेक्स्ट है टेक्नोलॉजिकल ड्यूलिज्म। इंडिया सेक्ट इंडिया का जो सेक्टर है Indian Economy का वो आउटडेटेड है, ट्रेडिशनल टेक्नोलॉजी यूज़ की जा रही है, पुराने बैकवर्ड जो पुराने ज़माने के कह सकते हो टेक्नोलॉजी है वो आज तक यूज़ हो रही है। नेक्स्ट है सोशोलॉजिकल ड्यूलास्टिक। जो इंडियन का वन सेक्शन कह सकते हो हाईली ट्रेडिशनल है, जिसमें कस्टम्स को है, ट्रेडिशंस को है, सब्सटीट्यूशंस को है, ज़्यादा माना जाता है, ठीक है। नेक्स्ट लास्ट है आपका sectoral distribution of Indian economy. तो Indian Economy मेनली तीन पार्ट्स में डिवाइडेड है, primary sector, secondary sector and tertiary या फिर सर्विस सेक्टर। तो गाइस जो आपका प्राइमरी सेक्टर है इसमें एग्रीकल्चर आ गया, फॉरेस्ट्री, डायरी, ये सारी चीज़ें, ये सेक्टर आ जाता है। दूसरा है सेकेंडरी सेक्टर। सेकेंडरी सेक्टर में मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर, कंस्ट्रक्शन या पावर जनरेशन जो सेक्टर है वो आ जाता है। थर्ड है टर्शरी सेक्टर या फिर सर्विस सेक्टर, इसमें banking, insurance, telecommunication, information, warehousing आ जाता है। मतलब अगर हम बात करें डेवलप्ड कंट्रीज़ की, जो टर्शरी सेक्टर का कंट्रीब्यूशन कह सकते हो सिक्सटी फाइव परसेंट है, सेकेंडरी का एट्टी परसेंट है एंड प्राइमरी का फाइव परसेंट है, ठीक है। अगर हम इंडिया की बात करें तो प्राइमरी सेक्टर ज़्यादा डोमिनेट करता है। नाइनटीन फिफ्टी टू नाइनटीन फिफ्टी वन में सिक्सटी वन परसेंट जो नेशनल इनकम का वो आपका, आपका क्या था, प्राइमरी सेक्टर ही था। तो गाइस ये था आपका chapter nature of Indian economy. आज हमने इस वीडियो में ये चैप्टर कंप्लीट कर लिया एंड मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना किस कैसी लगी आपको वीडियो एंड कोई वीडियो चाहते हो कोई और टॉपिक पे मुझे कमेंट कर देना, मैं बना दूंगी। एंड इस वीडियो को लाइक ज़रूर कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर दो एंड इस वीडियो को शेयर करना बिल्कुल मत भूलना। और गाइस Indian Economy की फुल प्लेलिस्ट का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। So meet you soon in the next video with the next topic. Thanks for watching this video guys, and don't forget to like, subscribe and share my channel for more videos like this, and also check the link of playlist in the description box now.